Allahabad high court का एक बड़ा और अहम फैसला सामने आया है दहेज को लेकर। आखिर क्यों हाई कोर्ट ने यह फैसला लिया है? आइए जानते हैं कि आखिर क्यों इलाहाबाद हाई कोर्ट ने दहेज के मामले पर टिप्पणी की। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी अदालत यानी कि हाई कोर्ट ने यह फैसला शादी विवाह के मामले में सुनाया है। उत्तर प्रदेश के हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि उत्तर प्रदेश में होने वाली शादी में दूल्हे के पक्ष को मिलने वाले गिफ्ट की पूरी सूची बनाई जाए। उन्होंने कहा कि शादी में मिले उपहारों की एक लिस्ट बननी चाहिए। कोर्ट ने यह भी कहा, इस लिस्ट पर वर एवं वधु पक्ष के हस्ताक्षर भी जरूरी हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ऐसा इसलिए करने को कहा ताकि शादी के बाद होने वाले विवादों और केस मुकदमे में उन्हें मदद मिले। आपको बता दें कि जस्टिस विक्रम डी चौहान ने अंकित सिंह और अन्य मामलों में चार सौ बयासी दंड प्रक्रिया संहिता के केस की सुनवाई करते हुए ये अहम सलाह दी है। हाईकोर्ट ने 23 मई को सुनवाई के लिए सरकार से हलफनामा मांगा है। उन्हें यह बताने के लिए कहा गया है कि क्या प्रदेश सरकार ने दहेज प्रतिषेध अधिनियम के रूल 10 के अंतर्गत कोई नियम बनाए हैं। आपको बता दें कि शादी में गिफ्ट और दहेज के मामले कई बार कठिनाइयों में फंस जाते हैं। दहेज लेने देने के मामले में कभी-कभी झूठे मुकदमे भी हो जाते हैं। बता दें कि दहेज निषेध अधिनियम 1961 की धारा 3 में कहा गया है कि अगर कोई दहेज देता या लेता है तो उसे कम से कम 5 साल की सजा हो सकती है। इसके अतिरिक्त उसे कम से कम पचास हजार रुपए या दहेज के मूल्य के बराबर जुर्माना भी भुगतना पड़ सकता है। इस कानून के अनुसार जो भी उपहार विवाह के समय दिए जाते हैं और जिनकी मांग नहीं की गई है, उन्हें दहेज का हिस्सा नहीं माना जाता है। यह नियम 1985 में बनाए गए हैं और इसके तहत उपहारों की सूची को बनाए रखने के तरीके को निर्धारित किया गया है। जस्टिस विक्रम डी चौहान ने कहा कि जब लोग दहेज का केस लेकर आते हैं तो उसमें लिस्ट क्यों नहीं लाते हैं जिसमें यह लिखा हो कि क्या-क्या मिला था उन्हें। जस्टिस विक्रम डी चौहान की बेंच ने कहा कि लड़का लड़की को उनके शादी में मिले उपहार दहेज में नहीं आते हैं। बेंच के मुताबिक शादी के दौरान मिले गिफ्ट को दहेज नहीं माना जाएगा, लेकिन इन गिफ्ट की सूची बनानी बेहद जरूरी है। वो इसलिए क्योंकि बाद में अगर दोनों पक्षों में अनबन हो जाए तो उन परिस्थितियों में झूठे दहेज का मुकदमा नहीं किया जा सकेगा। आइए आपको बता दें कि दहेज और गिफ्ट में अंतर क्या है। दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1985 को सरकार ने बनाया। उसका मकसद ये था कि भारत में विवाह के समय उपहारों का रिवाज है, लेकिन इससे दहेज की समस्या होती थी। बेंच ने दहेज और उपहारों के अंतर को स्पष्ट किया। उनके अनुसार शादी के समय दी जाने वाली चीजें दहेज में नहीं आती। ऐसे मामलों को रोकने के लिए हमें शादी के समय दी जाने वाली सभी चीजों की एक सूची बनानी चाहिए और दोनों पक्षों का सहमत होना चाहिए। दहेज या गिफ्ट, क्या गिफ्ट का नाम लेकर दहेज को ऑब्वियस किया जा रहा है? क्या गिफ्ट की लिस्ट दहेज में नहीं आती? क्या लिस्ट बनाने से दहेज लीगल हो जाएगा? अब आपकी इस खबर पर क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए मैं सान्या, कैमरा पर्सन इशिका के साथ वी।